Hello friends, welcome back to my channel Divya Help Kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी वे में हम अपना घर पे ही weight loss कैसे कर सकते हैं वो बताऊंगी। तो अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी मेरी वीडियोज़ होंगी उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएंगी। तो आप बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी वे में अपना weight loss कर सकते हो और साथ साथ में जितना भी एक्स्ट्रा fat है ना बिल्कुल गायब हो जाएगा अगर आपने ये रेसिपी ट्राई कर ली तो। तो प्लीज़ एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसको बनाने के लिए आपको बहुत ही आसान तरीके से घर ही के सामान लगेगा, किचन का ही सामान लगेगा, तो आपको मार्केट जाने की भी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो आप ये देख सकते हो, इस ड्रिंक को आपको केवल तीन टाइम लेना है दिन में। एक आपको सुबह खाली पेट लेना है, फिर आपको खाना खाने से पहले पंद्रह मिनट पहले आपको इस ड्रिंक को लेना है और फिर आपको छः बजे लेना है इस ड्रिंक को शाम को। तो आपको इस ड्रिंक अगर आप ये तीन बार लोगे ना तो बहुत ही आसान तरीके से आपका फ़ायदा करेगी और साथ साथ में वज़न बहुत ही स्पीड से कम करेगी ये। और साथ साथ में अगर आप ये ड्रिंक ले रहे हो तो आपको ऑयली food और जितना भी मीठे का प्रोडक्ट होता है बिल्कुल आपको स्किप करना है। तो बनाने के लिए आप ये देख सकते हो, सबसे पहले मैंने नींबू ले लिए। नींबू आप देख सकते हो इस टाइम तो देख सकते हो इस तरीके से नींबू का पेड़ है, तो आपको बिल्कुल फ्रेश नींबू ले लेने हैं। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो आप इसको मार्केट से बहुत ही आसान तरीके से परचेज़ कर सकते हो। तो देख सकते हो नींबू हमारे weight loss के लिए बहुत ही अच्छा यूज़फुल चीज़ मानी जाती है और अगर आपने इसका सही और नियमित रूप से यूज़ कर लिया ना तो बहुत ही आसान तरीके से आप अपना weight loss कर लोगे। तो इस तरीके से देख सकते हो ये मैंने मैंने घर पे पेड़ उगाया था नींबू का, तो उसमें ना इस तरीके से ना बिल्कुल जो हरे हरे इस तरीके से नींबू है उसको नहीं लेंगे, पके हुए जो नींबू है ना इस तरीके से येलो कलर के दिख रहे हैं उस नींबू को आपको लेना है। नींबू बहुत ही आसान तरीके से वज़न कम करते हैं और बहुत ज़्यादा ये हमारी बॉडी के लिए फ़ायदा भी करता है। अगर आपने इसका सही यूज़ कर लिया तो आपको ज़्यादा क्वांटिटी में इसको यूज़ नहीं करना है, केवल आपको लिमिटेड एडिशन में इसको यूज़ करना है, क्योंकि क्या होता है ना हम ज़्यादा इसको क्वांटिटी में यूज़ कर लेते हैं ना तो ये हमारी बॉडी के लिए नुकसान करता है। बट आपने अगर इसका सही तरीके से यूज़ कर लिया ना तो ये weight loss के लिए काम आएगा। तो इस तरीके से सबसे, सबसे पहले मैंने नींबू तोड़ लिए, देख सकते हो आप बिल्कुल ये येलो कलर का है नींबू। तो आपको इस तरीके के नींबू को ही लेना है। तो ये मैंने आप देख सकते हो बहुत सारे नींबू आ रहे हैं, तो इसमें से जो भी पका हुआ नींबू है ना वो ले लेंगे हम। और इस ड्रिंक को अगर आप पी रहे हो तो आपको सुबह सुबह ना दस से पंद्रह मिनट Exercise भी करनी है, क्योंकि Exercise हमारी बॉडी के fat loss के लिए बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। तो देख सकते हो कितने सारे नींबू आ रहे हैं इसमें। तो जितने भी येलो कलर के नींबू है ना उसको आपको ले लेना है, पके हुए नींबू का ही काम आएंगे इस तरीके से। तो इस तरीके से मैंने नींबू तोड़ लिए हैं अभी तीन से चार। तो एक नींबू ही आपका एक दिन में काम आएगा। तीन बार ड्रिंक बनाने के लिए आपको एक नींबू का यूज़ करना है। तो सबसे पहले आप देख सकते हो मैंने ये चार से पाँच नींबू ले लिए हैं इस तरीके से। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि बिल्कुल फ्रेश नींबू होने चाहिए और बिल्कुल पका हुए नींबू होने चाहिए, वही फ़ायदा करेंगे वज़न कम करने के लिए। तो मैंने नींबू इस तरीके से ले लिया, आप देख सकते हो। और नींबू के साथ साथ मैं एक और चीज़ इसमें यूज़ करूँगी ताकि जो हमारा weight loss है बहुत ही आसान तरीके से हो सके। और नींबू के जितने भी फ़ायदा और नुकसान होते हैं मैं आपको पूरा डिस्क्रिप्शन में लिख के जानकारी दे दूँगी, तो वहाँ पे जाके आप पढ़ सकते हो। तो ये मैंने जीरा ले लिया है। जीरा हमारे वज़न कम करने के लिए बहुत ही अच्छा यूज़फुल सोर्स माना जाता है। तो ये मैंने जीरा ले लिया है। जीरा आप देख सकते हो इस टाइम मैंने बिल्कुल फ्रेश जीरे का यूज़ किया है। तो आपको इस तरीके से जीरा ले लेना है नींबू के साथ साथ।
तो ये बहुत ही आसान तरीके से इसकी ड्रिंक भी बन के तैयार होती है नींबू और जीरे की, और ये बहुत ही आसान तरीके से आपका वज़न कम करते हैं। अगर आपको नींबू से एलर्जी है ना तो आप ना जीरे का यूज़ भी कर सकते हो, बट जीरा और नींबू अगर आपने एक साथ ले लिया तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो ये देख सकते हो मैंने जीरा इस तरीके से ले लिया है। जीरा आपको इस टाइम इस चीज़ का ध्यान रखना है, सीमा हुआ नहीं होना चाहिए, बिल्कुल फ्रेश जीरा होना चाहिए। और जीरा आप कोई भी क्वालिटी का यूज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से आपको जीरा और नींबू ले लेना है। तो इन्हीं की हम ड्रिंक आपको बनाना बताऊँगी मैं। और इस तरीके से ये जीरा जो मैंने डब्बे में लिया ना, वो दो से तीन महीने के लिए यूज़ हो जाएगा। अगर आपको ज़्यादा लोगों के लिए बनानी है ड्रिंक तो आप ना ज़्यादा जीरा यूज़ कर सकते हो, बट इस टाइम ना एक से दो चम्मच ही जीरे की यूज़ में होंगी। तो ये देख सकते हैं इस तरीके से आपको नींबू ले लेना और जीरा ले लेना है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि नींबू और जीरे की आप ड्रिंक बना रहे हो ना तो आपको और कोई ड्रिंक नहीं पीनी है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। केवल इसी ड्रिंक को आपको पीना है। और जब भी आप पानी पियो ना तब आपको गुनगुना पानी पीना है वज़न कम करने के लिए। तो ये देख सकते हो मैंने पानी एक गिलास के लगभग ले लिया है इसमें। तो ये मैंने पतीले में एक गिलास के लगभग इसमें पानी डाल दिया है। तो गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और पानी को गर्म करेंगे। तो मैंने गैस का फ्लेम भी ऑन कर दिया, आप ये देख सकते हो। तो ये पानी थोड़ा सा गुनगुना हो चुका, आप ये देख सकते हो। तो अब इसमें ना हमारे को जीरा डाल देना है। जीरा का आप चाहो तो पाउडर भी बना के तैयार कर सकते हो। पाउडर आपको बिना सेके जीरे को बिल्कुल पाउडर फॉर्म में पीस लेना और उसके बाद भी आप यूज़ कर सकते हो। और अगर आपको बिल्कुल इंस्टेंट बनाना हो तो ये मैंने जीरा ले लिया इस तरीके से, तो जीरा इसमें डाल देंगे। और अगर आपको आपको अगर ज़्यादा फ़ायदा लाना है ड्रिंक में, जल्दी weight loss करना है, तो आप एक और काम कर सकते हो। आप ना रात भर के लिए पानी में भी भिगो के रख सकते हो जीरे को और फिर उस पानी को आप ड्रिंक कर सकते हो गर्म करके। बट इस तरीके से मैंने पानी को थोड़ा गुनगुना किया, उसके बाद जीरा इस तरीके से डाल दिया। तो इसको तीन से चार मिनट के लिए अच्छी तरीके से पका लेंगे, उकलवा लेंगे। और आप इस टाइम ना अदरक को कद्दूकस करके डाल सकते हो। अदरक का जो रस होता है बहुत ही ज़्यादा वज़न कम करने के लिए फ़ायदेमंद होता है और साथ साथ में ना हमारे जो खून को पतला करने में मदद में आता है। बट मैंने इस ड्रिंक को बनाने के लिए केवल दो ही चीज़ों का यूज़ किया है, जीरे और नींबू का। तो इसको अच्छी तरीके से आपको उकलवा लेना है इस तरीके से। तो ये बहुत ही आसान तरीके से बन के भी तैयार हो जाती है। इसको तीन से चार मिनट लगती है ड्रिंक को बनाने में। वीडियो थोड़ा सा लंबा इसलिए हो रहा है क्योंकि मैं आपको पूरी जानकारी भी दे रही हूँ। और मैंने इसके जितने भी फ़ायदे और नुकसान होते हैं ना जीरे और नींबू के, उसको पूरा डिस्क्रिप्शन में लिख कर दे दिया है, तो वहाँ पे जाके आप पढ़ सकते हो। तो जीरा आप देख सकते हो अच्छी तरीके से उकल चुका है पानी में और पानी का बिल्कुल कलर चेंज हो चुका है। पहले पानी आप देख सकते हो किस कलर का था और अब ये बिल्कुल येलो कलर का हो चुका है पानी। तो ये बिल्कुल बन के तैयार हो चुकी है ड्रिंक। तो आपको तीन से चार मिनट के लिए अच्छी तरीके से इसको पका लेना है। और अगर आप बिज़ी रहते हो, आप सुबह से शाम तक आपको टाइम नहीं मिलता है ये ड्रिंक बनाने के लिए, तो आप ना इसको स्टोर करके भी रख सकते हो एक दिन के लिए। तो जब जब आपको पीना हो ना तब आप इसको थोड़ा गुनगुना करके पी सकते हो, इस तरीके से स्टोर कर सकते हो अभी बनाकर सुबह सुबह। तो इस तरीके से ये बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। थोड़ा सा मैंने इसको गुनगुना करा था और ये पानी देख सकते हो कितने आसान वे में बन के तैयार हो चुका है।
तो इस तरीके से जिसको भी नींबू से प्रॉब्लम है ना, वो जीरे की इस तरीके से पानी पी सकता है। और जिसको प्रॉब्लम नहीं है, एलर्जी नहीं होती है नींबू से, वो नींबू का यूज़ करे, क्योंकि नींबू बहुत ही फ़ायदा करता है वज़न कम करने के लिए। तो नींबू को आपको इस तरीके से कट कर लेना है। तो ये देख सकते हो अच्छी तरीके से नींबू भी पका हुआ है। तो अब इसको, इसका जो रस है ना वो हम डाल देंगे जो पानी है उसमें। तो आपको सबसे पहले बीज निकाल देने हैं जितने भी नींबू के बीज हैं उसको। और अब इसमें नींबू के नींबू के रस को डाल देंगे इस पानी में। तो देख सकते हो पानी का कलर हल्का हल्का येलो होने लगा है। तो ये बिल्कुल पानी बन के तैयार हो चुका है। आपको गुनगुना पानी पीना है, ज़्यादा गर्म पानी भी नहीं पीना है। तो अगर आपको ड्रिंक अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और साथ साथ में आपको इस ड्रिंक को तीन बार लेना है, मैं आपको दोबारा बता देती हूँ। और शाम को आप जब भी खाना खाओ ना तो आपको ना जल्दी खा लेना है खाना, ताकि वो खाना डाइजेस्ट भी हो सके। और आप जब भी खाना खाओ ना तो आपको ना तीन से चार बार खाने को खाना है, मील को डिवाइड करके खाना है। तो दोस्तों।